Exercise 7.1, find the profit and loss in each case. यहाँ क्वेश्चंस जो दिए गए हैं, यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है। यानी जब हम कोई सामान ख़रीद कर फिर बेचते हैं, बेचने के उद्देश्य से, तो हम किस तरीके से ख़रीदते हैं? हमने मान लीजिए अब जैसे ये फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, इसी को एग्जांपल ले लेते हैं। सीपी, सीपी की फुल फॉर्म है कॉस्ट प्राइस। कॉस्ट प्राइस का मतलब है कि जिस प्राइस पे हमने कोई सामान ख़रीदा है। अब कॉस्ट प्राइस 200 है, यानी हमने कोई सामान ख़रीदा 200 रुपीज़ में। एसपी यानी सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस यानी वो प्राइस जिस पर हमने सामान बेचा है। सेलिंग प्राइस है 400, ठीक है। हमने कोई सामान ख़रीदा 200 में और हमने उसे 400 में बेच दिया। हम कम में ख़रीद कर लाए और ज़्यादा में बेच दिया, तो इस केस में हमें प्रॉफिट हो रहा है। अब इसी तरीके से ये क्वेश्चन है थर्ड, 132 रुपीज़ और 75 पैसे ये कॉस्ट प्राइस है। इतने रुपए में हम कोई सामान ख़रीद कर लाए हैं और 149.50 में हमने बेच दिया। देखिए हमने यहाँ कम में ख़रीदा है सामान और ज़्यादा में बेच रहे हैं, फिर से प्रॉफिट। सेकंड वाले पार्ट में 118 रुपीज़ और 25 पैसे, इतने में हम कोई खा-, सामान ख़रीद कर लाए हैं, ये सीपी है और एसपी है 100, यानी उसे 100 में बेचा है। अब देखिए 118 इतने में हमने सामान ख़रीदा है और उसे हम कम में बेच रहे हैं, हम ज़्यादा में ख़रीद के लाए हैं और कम में बेच रहे हैं, इसका मतलब यहाँ लॉस हो रहा है। तो यही चीज़ हमें निकालनी है। अब ये दिया है फर्स्ट क्वेश्चन, सीपी है 200 और एसपी है 400, तो एसपी और सीपी में कौन ज़्यादा है? एसपी, यानी हमने कम में ख़रीदा और ज़्यादा में बेचा। एसपी का मतलब ज़्यादा में बेचा है, ज़्यादा में हम बेच रहे हैं तो ऑब्वियसली हमें प्रॉफिट ही होगा। तो प्रॉफिट निकालने के लिए एसपी में से सीपी माइनस करेंगे, क्योंकि एसपी ज़्यादा है इसलिए एसपी में से सीपी माइनस। अब एसपी की ये फॉर्मूला है, profit is equal to SP minus CP. यहाँ पर हमने एसपी के नीचे एसपी की वैल्यू लिखी जो हमें दी थी 400 माइनस का माइनस, सीपी के प्लेस पे सीपी की वैल्यू जो है 200। अब 400 में से 200 माइनस कर देंगे, बचा 200, यानी हमें प्रॉफिट हुआ है 200 रुपये कम। इस क्वेश्चन में तो वैसे भी साफ दिख रहा है, कोई सामान 200 में खरीद कर 400 में बेच रहे हैं तो हमें 200 का प्रॉफिट हो रहा है। हमने उसे फॉर्मूला पुट करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया। अब इसी तरीके से सी, इसका बी पार्ट है जिसमें सीपी है one hundred eighteen rupees twenty five पैसे, इतने में कोई सामान बेच खरीदा है और बेच दिया उसे 100 में, तो अब सीपी ज़्यादा हो रहा है और एसपी कम है, ठीक है। जिस जो बड़ा होता है उसकी तरफ ये माउथ ओपन रहता है, तो सीपी ज़्यादा है, यानी अब ज़्यादा में ख़रीद के ला रहे हैं और कम में बेच रहे हैं तो लॉस है। लॉस निका-, लॉस फाइंड, फाइंड करने के लिए सीपी माइनस एसपी, जो ज़्यादा होगा उसमें से माइनस करेंगे, सीपी ज़्यादा है तो सीपी में से माइनस कर देंगे एसपी।
सी पी के नीचे सी पी की वैल्यू रखी, माइनस का माइनस, एस पी के नीचे एस पी की वैल्यू, और अब माइनस कर दो तो आंसर आया एटीन रुपीज़ ट्वेंटी फाइव पैसे। ठीक है, ये था लॉस, इतने रुपए का हमें लॉस हुआ है। बिल्कुल इसी तरीके से इसके आगे के तीन पार्ट भी हैं। अब थर्ड क्वेश्चन है फाइंड प्रॉफिट और लॉस। प्रॉफिट या लॉस जो कुछ भी इस क्वेश्चन में हो रहा है वो निकालना है। If C P is seven thousand two hundred eighty, अगर सी पी सात हज़ार दो सौ अस्सी रुपये है, amount spent on repairs is rupees six hundred twenty, और रिपेयर पर कोई सामान, रिपेयर पर हमने कुछ पैसे खर्च किए वो है छः सौ बीस रुपये, and S P is rupees eight thousand one hundred forty, और सेलिंग प्राइस है आठ हज़ार एक सौ चालीस रुपये। तो प्रॉफिट या लॉस जो भी हो रहा है वो निकालना है। क्वेश्चन इसी की तरह जैसे फर्स्ट पार्ट था, सी पी है ये और एस पी दिया है, इसमें एक चीज़ और एक्स्ट्रा दी है कि रिपेयर्स पे कोई खर्चा किया है। देखिए जब हम कोई सेकंड हैंड चीज़ें खरीद के लाते हैं या कोई भी सामान हम खरीद के ला रहे हैं, तो जब हम उसे खरीद के लाते हैं तो वो हुआ हमारा सी पी। हमें कभी-कभी उस पर कुछ एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है। मान लीजिए हमने कोई सेकंड हैंड चीज़ ही खरीदी है तो उसमें कुछ रिपेयरिंग की ज़रूरत होती है कभी-कभी। रिपेयरिंग पे जो हमने खर्चा किया है वो भी सी पी में टोटल होगा, ठीक है, सी पी में वो ऐड होगा। अब कोई सामान इतने में खरीद के लाए हैं उस पर छः सौ बीस रुपये हमने रिपेयरिंग पे खर्चा किया है, तो वो पैसे इसमें ऐड होंगे और तब हमारा टोटल सी पी निकल कर आएगा। ये रहा सी पी दिया था सेवन थाउजेंड टू हंड्रेड एटी, ठीक है, स्पेंड ऑन रिपेयर्स, रिपेयर्स पर खर्चा किया हमने छः सौ बीस रुपये। अब इनको ऐड करके जो आया वो है हमारा नेट सी पी। अब रियल सी पी हम इसे मानेंगे, ठीक है। तो सी पी हमें मिल गया, एस पी हमें दिया हुआ है, एस पी ज़्यादा है, अब देखिए एस पी ज़्यादा है यानी ज़्यादा में बेचा है, कम में ख़रीदा था, तो प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट का फॉर्मूला पुट कर देंगे, profit is equal to S P minus C P, और उसी तरीके से वैल्यू पुट करके आंसर निकाल दिया। क्वेश्चन नंबर फोर है, a shopkeeper bought a wrist watch for rupees five hundred. एक शॉपकीपर ने एक रिस्ट वॉच खरीदी पाँच सौ रुपये में and sold it for rupees seven hundred, और उसे सात सौ में बेच दी। What did he earn, तो उसने कितना कमाया, प्रॉफिट और लॉस एंड how much. उसने क्या कमाया, प्रॉफिट कमाया या लॉस कमाया और कितना कमाया। तो साफ दिख रहा है यहाँ पाँच सौ रुपये में कोई घड़ी खरीदी है और सात सौ में बेच रहे हैं तो प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है, क्योंकि एस पी ज़्यादा है। तो लिखेंगे C P of wrist watch is equal to rupees five hundred, S P of wrist watch is equal to seven hundred rupees. S P ज़्यादा है यानी प्रॉफिट है, प्रॉफिट है तो प्रॉफिट का फॉर्मूला पुट किया और सारी वैल्यू पुट की एस पी और सी पी की और आंसर है टू हंड्रेड रुपीज़। अब क्वेश्चन नंबर टू जो है इसको बुक में ही कर लेना है। इसमें कहा है कंप्लीट द टेबल, टेबल को कंप्लीट करना है तो इसे बुक में कर लेना है।
चॉकलेट का सीपी है एट रुपीज़ और एसपी है टेन रुपीज़। आठ रुपये में चॉकलेट खरीदी, दस में बेची तो दो रुपये का प्रॉफिट हो रहा है तो प्रॉफिट ऑफ़ रुपीज़ टू, दो रुपये का प्रॉफिट। पेन है थर्टी एट रुपीज़ में ख़रीदा और थर्टी फाइव में बेचा। ज़्यादा में ख़रीद के हम कम में बेच रहे हैं तो हमें लॉस हो रहा है। कितने रुपये का? तीन रुपये। थर्टी एट में से आप थर्टी फाइव माइनस करेंगे तो तीन रुपये आएगा। लॉस ऑफ़ रुपीज़ थ्री, तीन रुपये का लॉस। इसी तरीके से इंक है, फोर्टी में ख़रीदी, फिफ्टी में बेची तो प्रॉफिट हो रहा है टेन रुपीज़ का। यहाँ लिख देंगे प्रॉफिट ऑफ़ रुपीज़ टेन। इसी तरीके से टेबल कंप्लीट करनी है।